हलो एब्रिवन कैसे हैं आप सब और यहाँ पर मैं बालों की कटिंग कर रही थी तो मैंने सुचा कि चलो आज के ब्लोग की सुरुआत मैं यही से करती हूँ तो मैं ममी के बालों की कटिंग कर रही थी और इसका पूरा वीडियो पड़ी हेल्थ एंड ब्यूटी पर आएगा तो आप लोग जरूर देखिएगा और यहाँ पर मैं आ गई हूँ सौपिंग करने तो चलिए आप लोग भी देखिए कि मैं क्या-क्या ले रही हूँ वैसे मैं सौपिंग हॉल घर जाके सेर करूंगी तो वीडियो को पूरा देखिएगा और आज मैं सौपिंग करने आई ह पूजा सौपी में ये सरयागंज टावर के पास है और यहां पर मैं फर्स टाइम आई हूँ मैंने काफी सुना था लेकिन यहां का जो रेट है मुझे थूरा सा ज्यादा लगता था और मतलब और जगह के कमप्रीजन में तो आज मैंने सोचा कि चलो चल के देखते हैं तो यह अपनी छोटी सिस्टर इनलाओ के लिए ले रही हूँ और जो क्रॉप टॉप लिया है उसका रिव्यू मैंने परी हेल्थ और ब्यूटी पर सेर किया है आप लोग वहां पर भी देख सकते हैं तो फिलहाल यहां पर कुछ और क्रॉप टॉप दिखा रहे हैं तो आप लोग लोगी देखिए और यह देखिए यहां पर मैं अपने लिए जैकेट ले रही हूँ तो आप लोग भी देखिए और बताईए कि कौन सा अच्छा है वैसे तो मैं ले चुकी हूँ लेकिन आप लोग भी बताईएगा कि कौन सा अच्छा है कौन सा अच्छा है झाल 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 कपड़ों की सौपिंग हो गई है तो यहाँ पर नीची में ही एक सौप है तो यहाँ पर हम लोग आईस क्रीम और पानी पूरी खा रहे हैं थोरी बहुत सौपिंग और बच गई है झाल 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 और अभी हम लोग आ गए हैं कलकता बजार और यह उपर में ही था वैसे यहाँ से कुछ लेना नहीं था लेकिन यहाँ आके पता चला कि काफी डिस्काउंट चल रहा है तो हमने काफी कुछ लिया वैसे घर चलके मैं आप लोग को दिखाऊंगी कि मैंने क्या क्या लिया है तो यहाँ पर काफी डिस्काउंट चल रहा है आप लोग भी आके ले सकते हैं और अभी हम लोग आ गए हैं डिलाइन्स ट्रेंड में और यहाँ पर भी 50% डिस्काउंट चल रहा था पड़ी के लिए सूज लेना था बड़ पसंद नहीं आया तो हमने यहाँ से नहीं लिया वैसे पड़ी यहाँ पर ट्राइ कर रही है लेकिन हमें कुछ भी पसंद नहीं आया फिर हम दूसरे स्वाप पे गय और वहाँ से हमने पड़ी का सूज लिया और अभी हम लोग घर आ चुके हैं और यह देखिए मैंने अपने लिए यह वाला जैकेट लिया है इस टाइप का जो पार्टी फंक्शन में चल जाए लेदर का जैकेट है और इसका प्राइस है 1945 और इसको मैंने पुजा सौपी से ही लिया है और आप लोग सज़ेस्ट कर सकते हैं कि इसका रख रखाओ कैसे करना है ताकि यह जल्दी खड़ाब ना हो क्योंकि अगर हम लेदर के जैकेट को सही तरीके से नहीं रखते हैं तो बहुत ही जल्दी खड़ाब हो जाते हैं तो प्लीज आप लोग सज़ेस्ट कीजिएगा और ये वाला सूट पीस है जो कि मैंने अपनी छोटी सिस्टर इन लोग के लिए लिया है एक्चुली लेना नहीं था लेकिन मॉल में उनको पसंद आ गया ये वाला और सुन्दर भी है आप लोग बताईया कि कैसा है और इसका प्राइस है 999 यानी कि ये ठाउजन का है और ये वाला सॉल है जो कि मैंने मॉल से ही लिया है एक्चुली मुझे लेना नहीं था लेकिन वहां जाके पसंद आ गया तो फिर मैंने ले लिया आप लोग बताना कि य कैसा है और ये वाला स्टॉल है जो कि दीदी का है एक और एक चोर ऐसे जो की मैं दिखा रही हूं ये वाला तो आप लोग बताईये क्या थैं और अभी इन सब पर भी डिसकाउंट चल रहा है तो आप जाकि ले सकते हैं तो चलिए फजयाकि आप, लोग और मैं आप लोग क आप लोग बताईएगा कि कैसा है और ये ज्यादा महंगा भी नहीं है 2460 रुपीज का है और वहाँ पे फिक्स प्राइस होता है अगर आप लोग गय होंगे तो पता होगा डिसकाउंट नहीं होता है और ये वाला सेंडिल है जो कि मेरी छोटी सिस्टर-इनलो के लिए ही है औ और ये पड़ी का सूज है तो यहीं सब सौपिंग आज होई है आप लोगों को ये सौपिंग हॉल वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताईएगा अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इस ब्लॉग को मैं यहीं पेंट कर रहे हूं मिलती हूं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बबाई और अगर आप मेरी चानल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आएगा उसको भी प्रिस कर दीजिएगा थेंक्यू बबाई